Hello Everyone, इस वीडियो में हम class 6 सब्जेक्ट maths की assessment worksheet 9 करेंगे। डेट है इसकी 17 दिसंबर 2021 और इसको शुरू करने से पहले कुछ इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दे रखे हैं, इनको रीड कर लेते हैं। देखिए, फर्स्ट है darken the circle against the correct option of the following question with a pencil और पेन। आपको क्वेश्चंस रीड करने हैं, क्वेश्चन के ऑप्शंस आपको देखने हैं, जो राइट ऑप्शन लगेगा उसके आगे वाले सर्कल को पेन या पेंसिल से भरना है, जैसे आप हर असेसमेंट में करते हैं। Second, each question carries 1 mark, हर एक क्वेश्चन 1 मार्क का है। तो इस हिसाब से 10 क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो 10 मार्क्स का ये टोटल आपका असेसमेंट रहने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है what fraction of rupees 1 is 25 पैसे, यानी 1 रुपीज़ का कितना फ्रैक्शन 25 पैसे होगा। तो देखिए 1 रुपीज़ यानी 100 पैसे। ओके, सो 100 और 25 अपॉन 100 ये हमारा हो गया, ठीक है। तो देखो 25 वन ज़ा 25, 25 फोर ज़ा 100, सो 1 अपॉन 4 एक तरीके से फ्रैक्शन आ गया हमारा निकल कर। तो 1 अपॉन 4 हमारा राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन ए 1 अपॉन 25 ये रॉन्ग है, 1 अपॉन 2 भी रॉन्ग है, 1 अपॉन 5 भी रॉन्ग है। तो right answer is option D 1 upon 4। Okay, now let's move on question number second. इसमें क्या पूछा गया है, which of the following is a proper fraction. Following में से प्रॉपर फ्रैक्शन कौन सा है। तो प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होते हैं, सबसे पहले मान लो ये एक फ्रैक्शन है, इसका नीचे वाला डिनोमिनेटर जो है बड़ा है, न्यूमरेटर छोटा है, ठीक है। तो यही जिसका डिनोमिनेटर बड़ा और न्यूमरेटर छोटा हो उसी को हम प्रॉपर फ्रैक्शन कहते हैं, क्योंकि देखो 7 हिस्सों में से 4 हिस्से यूज्ड हैं या फिर रंग भरा हुआ है 4 हिस्सों में, अगर हम ऐसा कहें तो ये पॉसिबल है। लेकिन अगर इसी जगह मैं लिखती 10 अपॉन 7, तो देखो यहाँ 7 हिस्से हैं उसमें से 10 हिस्से भरे हुए हैं, तो ऐसा इम्पॉसिबल है क्योंकि 7 हिस्सों में से 10 हिस्से नहीं भरे हो सकते। तो इसलिए प्रॉपर फ्रैक्शन हमेशा वही होता है जिसका डिनोमिनेटर बड़ा हो, न्यूमरेटर उससे छोटा हो, ठीक है, या फिर उसके बराबर का हो, ठीक है। तो इसलिए हमने प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होते हैं, जिनका डिनोमिनेटर बड़ा और न्यूमरेटर छोटा हो, राइट। अब देखिए यहाँ पर अगर आप ऑप्शंस में देखें तो फर्स्ट जो ऑप्शन है वो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, ठीक है, क्योंकि 0 ऊपर है, दिस इज इम्प्रॉपर। उसके बाद बी फाइव अपॉन सेवन, फाइव अपॉन सेवन में 7 हिस्सों में से 5 हिस्से भरे हुए हैं, दैट इज पॉसिबल, ये जो है आपका प्रॉपर फ्रैक्शन रहेगा। तो अब यहाँ पर अगर आप सी ऑप्शन को भी देखें तो ये भी प्रॉपर फ्रैक्शन है क्योंकि इसमें डिनोमिनेटर बड़ा और न्यूमरेटर छोटा है। तो देखिए इस हिसाब से हमारे यहाँ पर दो प्रॉपर फ्रैक्शन हो गए। और 11 अपॉन 5 में आपको देखें तो 11 अपॉन 5 यानी 5 हिस्सों में से 11 हिस्से भरे हुए हैं, तो ये इम्प्रॉपर है। तो यहाँ क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा, अ, प्रॉब्लम हो रखी है क्योंकि इसमें पूछा है कि कौन सा प्रॉपर फ्रैक्शन है। तो अगर देखा जाए तो बी और सी ऑप्शन दोनों ही करेक्ट हैं क्योंकि दोनों ही हमारे प्रॉपर फ्रैक्शन है। अब दो ऑप्शन को तो हम राइट लगा नहीं सकते, तो इसके लिए आपको अपने टीचर से पूछना होगा और या तो वो खुद आपको ये सही कर कर देंगी या फिर आप उनसे पूछ लीजिए, कंसल्ट कर लीजिए इस क्वेश्चन के बारे में कि किस तरीके से हमें क्या टिक, या तो हम आ-, आप दो ऑप्शन ही टिक लगा दीजिए या अपने टीचर से आप कंसल्ट कर दीजिए कि कौन सा सही आंसर है, हम कैसे लगाना है इसे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन, अ, इसी पर डिपेंड करेगा, आपकी टीचर जैसे करवाएंगी उस पर डिपेंड करेगा। वैसे मैं दोनों ऑप्शन को राइट लगाऊंगी क्योंकि दोनों ही प्रॉपर फ्रैक्शन है। ओके, नाउ थर्ड क्वेश्चन देखिए, I ate 3 slices from a total of 4 equal slices of a personal pan pizza, what fraction did I eat. तो देखिए यहाँ ये पूछा है कि देखो, अ, 4, अ, पीसेस थे, जैसे यहाँ पर I eat at 3 slices for, from a total 4 equal slices of a pizza. एक पिज़्ज़ा है उसके 4 इक्वल स्लाइसेस है फॉर एग्जांपल इस तरीके से, इसमें से इसने 3 हिस्से खा लिए, जैसे ये भी खा लिया, ये भी खा लिया और ये भी खा लिया, तो कितना फ्रैक्शन इसने खाया है, कितना फ्रैक्शन इसने ईट किया है, ठीक है। तो 4 टोटल हिस्से थे और उसमें से 3 हिस्से इसने खा लिए तो 3 ऊपर आ जाएगा, 3/4 फ्रैक्शन इसने ईट किया है। तो 3/4 हमारा राइट आंसर रहेगा, यानी B is the right answer, 3/4। Now fourth question देखिए, Simran brought a packet of 50 candies and distributed it equally amongst a group of 10 friends. What fraction will each of them get? तो सिमरन जो है 50 कैंडीज लाई थी टोटल, और 50 कैंडीज में से उसने अपने 10 फ्रेंड्स को बराबर बराबर कैंडीज दे दी। अब कितने फ्रैक्शन में हर एक को कैंडी मिलेगी? तो देखिए अगर हम 50 कैंडीज को 10 फ्रेंड में इक्वल बांटें तो कैसे होगा? तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम डिवाइड करेंगे। 10 फ्रेंड्स हैं, उन टोटल 50 कैंडीज़ हैं, राइट। तो टोटल 15 कैंडीज़ हैं, 10 फ्रेंड्स को बांटनी है तो 10 फाइव ज़ा 50, यानी हर एक फ्रेंड को 5 कैंडी मिलेगी, ठीक है। तो 50 कैंडीज़ में से हर एक को 5 कैंडी मिलेगी। अगर हम इसको कट करें तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टेन ज़ा फिफ्टी, तो वन अपॉन टेन पार्ट कैंडी का हर फ्रेंड को मिल जाएगा। सो राइट आंसर हमारा ए रहेगा, 1/10। ओके, सो नाउ चलिए फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। I have completed 1/7 part of the work on Monday, 2/7 parts on Tuesday, what part I have completed in these 2 days. तो यानी मैंने 1/7 पार्ट काम का मंडे को कंप्लीट कर दिया और उसी काम का 2/7 पार्ट मैंने ट्यूसडे को कंप्लीट कर दिया। तो मैंने टोटल कितना पार्ट कंप्लीट किया इन 2 दिनों में? तो देखिए दोनों को ऐड कर देंगे। 1/7 में अगर हम 2/7 ऐड करते हैं तो ये लाइक फ्रैक्शन है क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो डिनोमिनेटर सेम होता है तो 7 को तो ऐसे ही उतार देंगे, ऊपर के न्यूमरेटर्स को ऐड कर देंगे, 1 plus two is equal to three, यानी 3/7 इसका आंसर आ जाएगा। Okay, so right answer is B, 3/7। Okay, now six question देखते हैं। सिक्स क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, आइडेंटिफाई द इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। यहाँ से आपको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को आइडेंटिफाई करना है, यानी जिसका डिनोमिनेटर जो है छोटा हो न्यूमरेटर से। तो देखो ये यहाँ 10 बड़ा है, 4 छोटा है, 4 हिस्सों में से 10 हिस्से भर नहीं सकते, ये जो है हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, ठीक है। एक ये हो गया। अब बी टेन अपॉन थ्री ये भी इम्प्रॉपर है क्योंकि इसमें डिनोमिनेटर छोटा न्यूमरेटर बड़ा है, ये भी इम्प्रॉपर हो गया। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी अगर आप देखें तो डिनोमिनेटर जो है छोटा और न्यूमरेटर बड़ा है, यानी ये भी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हो गया। लास्ट थ्री अपॉन टेन, यहाँ न्यूमरेटर बड़ा और डिनोमिन सॉरी डिनोमिनेटर बड़ा और न्यूमरेटर छोटा है, इसका मतलब ये हमारा प्रॉपर फ्रैक्शन है, तो ये नहीं होगा, बाकी ये तीनों हमारे राइट आंसर हो जाएंगे। तो शायद यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया, यहाँ पर इम्प्रॉपर की जगह इन्हें पूछना चाहिए था प्रॉपर फ्रैक्शन कौन सा है, तो आपका राइट आंसर डी हो जाता। लेकिन यहाँ इन लोगों ने इम्प्रॉपर पूछा है, यहाँ अभी इन लोगों ने इम्प्रॉपर पूछा है, तो इसके लिए भी आपको अपने टीचर से कंसल्ट करना पड़ेगा क्योंकि तीनों आंसर राइट है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपके टीचर पर डिपेंड करेगा, बाकी इसके तीनों ऑप्शंस राइट हैं। और अगर मिसप्रिंट की यहाँ पर गलती हो गई है, यहाँ पर प्रॉपर पूछना चाहिए था जिससे हम एक ही ऑप्शन राइट लगाते, बट यहाँ इम्प्रॉपर पूछा है तो उस हिसाब से थ्री ऑप्शंस हमारे राइट रहेंगे। तो आप टीचर से एक बार बात कर लीजिएगा दोनों क्वेश्चंस की। क्वेश्चन नंबर एक तो हमारा टू गलत है, question number two and question number six, ठीक है। सेवेंथ ऑप्शन क्वेश्चन देखिए, choose the pair of like fraction. Like fraction का पेयर आपको, यानी जोड़ा जो है लाइक फ्रैक्शन का आपको चूज करना है। तो बहुत इजी क्वेश्चन है। लाइक फ्रैक्शंस क्या होते हैं? जिनके डिनोमिनेटर सेम हो। तो देखो यहाँ इसके डिनोमिनेटर लगे हैं, यहाँ पर भी डिनोमिनेटर लगे हैं, यहाँ पर भी डिनोमिनेटर लगे हैं, लेकिन यहाँ पर सेम है, दोनों के सेवन है, ठीक है। तो लाइक फ्रैक्शन हो गया ए, ये जो पेयर है वो लाइक फ्रैक्शन का है। क्वेश्चन नंबर एट है, a teacher finish three upon four of his courses, how much courses left. तो उस, एक टीचर ने थ्री अपॉन फोर कोर्स जो है अपना कंप्लीट कर लिया, फिनिश कर लिया, तो कितना कोर्स बच चुका है, बचा हुआ है। तो देखिए थ्री अपॉन फोर यानी चार में से उन्होंने तीन कंप्लीट कर लिए हैं, तो एक ही तो बचा है, यानी वन अपॉन फोर कोर्स जो है बचा हुआ है। तो एट्थ क्वेश्चन का सी हमारा राइट आंसर रहेगा ये वाला, ठीक है। अगर हम इसको दोबारा से समझें तो देखो ये फोर हिस्से हैं किसी चीज़ के, उसमें से थ्री कंप्लीटेड है, वन टू थ्री, क्योंकि देखो फोर है उसमें से थ्री ऊपर है ना, तो थ्री कंप्लीटेड है, तो कितना हिस्सा बचा, वन हिस्सा ही तो बचा, एक हिस्सा ही तो बचा, कितना बचा, वन अपॉन फोर हिस्सा बच गया, ठीक है। तो one upon four is the right answer. अब चलिए जल्दी से आगे चलते हैं। आगे हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है, Geeta typed fifty pages of a book containing hundred pages and Meenu typed twenty five pages of the same book, what is the fraction of total pages typed by both. Geeta ने पचास पेजेस, पेजेस टाइप किए, सौ पेजेस वाली बुक में से उसने पचास पेजेस लिख दिए, और मीनू ने सेम बुक यानी सौ पेजेस वाली बुक में से सिर्फ पच्चीस पेज ही लिखे, तो कितना फ्रैक्शन दोनों ने टाइप किया। तो देखिए हंड्रेड पेज में से गीता ने पचास पेज टाइप किया, यानी ये गीता ने टाइप किए, और मीनू ने भी सेम हंड्रेड पेजेस में से पच्चीस पेजेस टाइप किए, राइट। तो दोनों को टोटल करना है, दोनों का पता लगाने के लिए। तो ये लाइक फ्रैक्शन है, हंड्रेड नीचे सेम रहेगा दोनों का, ठीक है। तो हंड्रेड, ये ऊपर हम फिफ्टी और ट्वेंटी फाइव को ऐड करेंगे तो हमारा आंसर सेवेंटी फाइव आ जाएगा, यानी सेवेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का ऑप्शन बी करेक्ट है, ठीक है। तो option B seventy five upon hundred is the right answer. दोनों ने मिलकर seventy five upon hundred type किए पेजेस। टेंथ क्वेश्चन है the blank part for the following equivalent fraction will be, यानी इस इक्विवेलेंट फ्रैक्शन का ये जो ब्लैंक पार्ट है, जैसे two upon three is equal to eight upon dash, ये वाला पार्ट आपको आइडेंटिफाई करना है कि क्या होगा, ठीक है। तो देखिए अगर इसमें हम देखें तो टू में अगर हम फोर का इंटू करते हैं तो एट आ जाएगा। तो अगर हमने एक जगह फोर का इंटू किया तो आपको पता है दोनों जगह फोर का ही एक ही नंबर का इंटू करना होता है, ये रूल होता है। तो अगर हम थ्री में फोर का इंटू करें तो क्या आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। तो इस तरीके से राइट आंसर हम निकाल सकते हैं, ट्वेल्व यहाँ पर राइट आंसर होना चाहिए, नहीं तो आप एक्स भी मान सकते हैं। अच्छा चलिए ट्वेल्व राइट आंसर है, हम डी राइट आंसर होगा यहाँ पर twelve. Okay, so I hope आज की वर्कशीट आपको समझ आई होगी, असेसमेंट वर्कशीट। दो क्वेश्चन इसमें आपको अपने टीचर से पूछने हैं, एक है question number six improper fraction वाला और एक यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेकंड है प्रॉपर फ्रैक्शन वाला, ठीक है। सो, यहीं पर आज की वर्कशीट फिनिश होती है। Thank you for watching this video. Math quiz खेलने के लिए डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं और मैं एक और वीडियो की लिंक दे दूंगी, उसमें आपको बताया गया है कि आजकल हम काफ़ी समय अपना मोबाइल स्क्रीन, कंप्यूटर स्क्रीन के आगे स्पेंड करते हैं, तो हमारी आइज़ वीक ना हो उसके लिए कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताई रखी हैं उस वीडियो में, आप जाकर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मैं दे दूँगी। So thank you for watching this video, please like and subscribe our channel.